हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि आहार संभवम वस्तु रोगाश्च आहार संभवा, कि इस शरीर का निर्माण जो है वो अन्न से हुआ है, लेकिन जो शरीर में रोग उत्पन्न होते हैं वो भी अन्न से ही होते हैं, रोगाश्च आहार संभवा। तो यहाँ पर आप समझें कि जब आप आहार के नियमों का ध्यान नहीं रखते हैं तो जो आहार आपके लिए अमृत है, सात्विक है, वो भी उत्तम नहीं रहता, वो भी नुकसान करने वाला हो जाता है। आज हम इसी विषय पर बात कर रहे हैं कि आहार के नियम क्या हैं जो हमारी इस वृद्ध संस्कृति में बताए गए हैं, उनका अगर आप पालन करते हैं तो आप अपने जीवन में अनेक बीमारियों, अनेक समस्याओं से बच सकते हैं, हमेशा ऊर्जावान और युवा बने रह सकते हैं। इस प्रकार के नियम हैं जो बड़े ही उपयोगी हैं, इनको समझ लेंगे, जीवन भर ये आपके काम आने वाले हैं। तो सबसे पहला जो हमारा विषय यहाँ पर है वो ये है कि आपको कैसे बैठकर भोजन करना चाहिए। अब इसकी तरफ अक्सर व्यक्ति ध्यान नहीं देता। दूसरा, पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव में आकर हमने ऐसी बहुत सारी चीज़ों को अपने जीवन में धारण कर लिया है जो कि हमारे लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उनमें से ही एक है कि कैसे बैठकर भोजन कर रहे हैं। अब आप देखें कि अधिकतर व्यक्ति या तो बैठकर भोजन करते हैं कुर्सी पर, या फिर कुछ लेटे लेटे भोजन कर रहे हैं, कुछ खड़े होकर के भोजन कर रहे हैं, लेकिन ठीक प्रकार से भूमि पर बैठकर भोजन करने वाले लोगों की संख्या बहुत ही कम हो गई है। लेकिन आप समझ लें कि जो चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं वो सारी साइंटिफिक है, उनके विशेष लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं। आप समझे कि जब आप भूमि पर बैठकर पालथी लगाकर भोजन ग्रहण करते हैं तो उससे आपके जो लोअर बॉडी है वहां पर ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाता है, पैरों की तरफ ब्लड का सर्कुलेशन कम होता है तो आपके ऊपर के शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ता है, पाचन की ओर ये सर्कुलेशन ज्यादा हो जाता है। और जिस भी अंग को आपके शरीर को ज्यादा काम करना होता है वहां इस रक्त का प्रवाह स्वाभाविक रूप से बढ़ता है, क्योंकि इसके माध्यम से ही सारे न्यूट्रिशन, इसके माध्यम से ही प्राणवायु बढ़ती है और उस अंग की कार्यक्षमता बढ़नी शुरू हो जाती है। तो हमारे यहाँ पर कहा गया है कि आप पालथी लगा करके बैठ के भोजन करेंगे तो उससे आपके पाचन पर अच्छा प्रभाव पड़ेगा और ये पूर्ण रूप से वैज्ञानिक चीजें हैं। अगर आप इसका पालन करते हैं तो थोड़े ही दिनों में आपको अपने पाचन पर बड़े अच्छे प्रभाव देखने को मिलेंगे। और अगर आप बैठ करके और अलग-अलग तरीके से भोजन करते हैं तो वो बिल्कुल ठीक नहीं है। दूसरा प्रभाव ये होता है कि जब आप बैठ के भोजन करते हैं तो आपके पेट की एक ऐसी स्थिति बनती है कि आप अत्याहार, बहुत अधिक भोजन नहीं करते, आपका भोजन संयमित हो जाता है, सही मात्रा हो जाती है भोजन की। सही मात्रा में किया गया भोजन आपको अनेक स्वास्थ्य लाभ देगा, हल्कापन रहेगा, ओबेसिटी से बचाएगा और अनेक बीमारियों से बचाएगा। तो केवल सही तरीके से बैठ के खाना खाने मात्र से आपको इतने बड़े लाभ प्राप्त हो सकते हैं। तो इसको आज से ही अपने जीवन में धारण करें कि आप भूमि पर बैठकर ठीक प्रकार से भोजन ग्रहण करेंगे।
दूसरे स्थान पर आप समझें कि आपके भोजन का समय क्या होना चाहिए। यहाँ पर दो अलग-अलग विषय हो जाते हैं। पहला तो हम कहते हैं कि आपको सही समय पर भोजन करना चाहिए। रोज आपका एक नियम होना चाहिए कि मैं इतने बजे भोजन करता हूं। लेकिन आप अब कह सकते हैं कि हमें उस समय पर भूख नहीं लगती, कभी हमें देर से भूख लगती है, कभी हमें पहले ही भूख लग जाती है। तो इसके लिए आपको करना ये होगा कि आप जैसे सुबह का भोजन कर रहे हैं और आपको पता है कि आपको दोपहर का भोजन 12 से 1 बजे के बीच करना है और सुबह आप लगभग 7 बजे के आसपास अगर आहार ले रहे हैं तो आप उतनी ही मात्रा में आहार लें जिससे कि आपको सहजता से उस समय भूख लग जाए। अगर आप सुबह बहुत अधिक खा लेंगे तो आप 2 बजे फिर खा रहे हैं, 3 बजे खा रहे हैं, वो भी गलत है। और अगर सुबह कुछ नहीं खाते हैं, कुछ लोगों का ऐसा है कि वो सुबह बस 2 कप चाय पी लेंगे और बस हो गया, वो शरीर में जाकर के चाय खाली पेट जो नुकसान करेगी वो तो करेगी ही, लेकिन उन्हें फिर भूख लग जाएगी 10 बजे 11 बजे, फिर वो थोड़ा बहुत कुछ खा लेंगे और जो फिर उनका सही आहार का समय होगा उस समय पर ठीक प्रकार से भूख लगी हुई नहीं होगी। तो इन चीजों को आप कैसे संतुलित कर सकते हैं कि आपको अपने भोजन की मात्रा को एडजस्ट करना है और ये देखना है कि इस समय पर मैं इतना खाऊंगा तो उस समय तक मुझे उचित भूख लग जाएगी और इस तरीके से आपके शरीर की जो ये क्लॉक है ये भी सेट हो जाएगी और आपके शरीर को पता होगा कि कब कब मुझे कैसे कैसे आहार मिलना है। ये जो संतुलन बनेगा इससे आपको बड़े अच्छे लाभ होंगे। तो भोजन का एक सही समय आपको सुनिश्चित करना है। अब तीसरे स्थान पर आप समझें कि आपके भोजन की मात्रा क्या होनी चाहिए। यूं तो अक्सर हमने आपको ये कहा है कि आप भोजन करने के बाद ऐसा अनुभव करें कि आपने कुछ भोजन किया ही नहीं, वही सही तरीका होता है, वही सही मात्रा होती है भोजन की। लेकिन अनेक बंधु हमारे ये कहते हैं कि हमें वजन बढ़ाना है तो हम कम खाएंगे तो हमारा वजन कैसे बढ़ेगा। तो इस विषय में आप समझें कि जो ये सीख आज के समय में दी जाती है कि आप बार-बार खाएं, फोर्स फीडिंग करें, खाते रहें बार-बार, तो ये चीज ठीक नहीं है। इससे शरीर में विषाक्तता बढ़ेगी। थोड़े दिन तक तो आपको ठीक लगेगा, लेकिन जब लंबे समय की बात की जाएगी तो वो चीजें आपके लिए ठीक नहीं होंगी। तो फिर वजन कैसे बढ़ाएं? वजन बढ़ाने के लिए आपको ऐसे व्यायाम करने होंगे, अपने जीवन शैली को ऐसा एक्टिव बनाना होगा जिससे कि आपका पाचन तंत्र और अच्छा काम करने लगे और आपको अधिक भूख लगने लगे। अगर आपको अधिक भूख लग रही है और आप अधिक भोजन कर रहे हैं, पूरा पेट भर के अच्छा पुष्टिकारक भोजन कर रहे हैं, तो वो आपके वजन को बढ़ाएगा। लेकिन उसके लिए आपको ऐसे योग अभ्यास करने होंगे जो कि आपकी पाचन शक्ति को बढ़ा देते हैं। फिर आप कुछ खा रहे हैं तो सहज आपका पाचन, क्योंकि जठराग्नि जो है वो तीव्र है, वो तुरंत उसको हजम कर रही है, तो वो अच्छे से उसको हजम करेगी और आपके शरीर में विषाक्तता नहीं बढ़ेगी। हमने sanatan hatha yoga पर इस विषय पर मार्गदर्शन किया है कि किस तरीके से पाचन शक्ति को बढ़ाया जा सकता है। उसके लिंक हम आपके साथ डिस्क्रिप्शन में साझा करवा देंगे, वो आप देखें और अपनी लाइफस्टाइल को एक्टिव रखें। ऐसा नहीं कि खाए और पूरा दिन बैठे रहे आप, तो वो शरीर पर आप भार ही डाल रहे हैं। तो अगर आप अच्छा पुष्टिकारक भारी और अधिक मात्रा में कुछ भोजन कर रहे हैं तो वैसा शारीरिक अभ्यास भी आपका होना चाहिए, फिर आपके लिए वो हितकर ही होगा। चौथे स्थान पर आप समझें कि आपको अपनी प्रकृति के अनुरूप ही आहार लेना है। वात, पित्त, कफ तीन प्रकृतियां होती हैं। अब आप इसे ऐसे समझें कि आपकी प्रकृति कफ है और आपके मित्र की प्रकृति पित्त है। आपने कोई चीज खाई जो कि तली भुनी चीज है, मसालों वाली चीज है और आपको उससे कोई समस्या नहीं हुई, आपके लिए वो ठीक है, क्योंकि कफ प्रकृति का व्यक्ति, उसके शरीर में पित्त पहले से कम है, वो पित्त बढ़ाने वाली चीजें खाएगा भी तो उसे उससे कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन आपके मित्र की प्रकृति अगर पित्त है और वो तली भुनी चीजें, मसालों वाली चीजें ज्यादा खा रहा है तो उसे वो तुरंत नुकसान करेंगी। आपको उसने नुकसान नहीं किया, लेकिन आपके मित्र को उसने भारी नुकसान किया, क्योंकि दोनों की प्रकृति अलग थी और उनके शरीर पर उस वस्तु के प्रभाव भी अलग-अलग होने थे। तो ये आपको देखना होगा कि आप किस वस्तु से कैसा अनुभव करते हैं, क्या आपके लिए ठीक है, क्या नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि ये अच्छी चीज है, ये तो नुकसान नहीं करती, आप इसे ना, आप समझें कि ये चीज आपके लिए कैसी है। तो अपनी प्रकृति के अनुसार आहार लेना ये एक बड़ा महत्वपूर्ण विषय होता है। कई लोग जीवन भर ये गलती करते रहते हैं और अपने स्वास्थ्य को नष्ट करते रहते हैं। ये हमारा चौथा विषय है। पांचवें स्थान पर समझें कि भोजन से पहले और भोजन के बाद आप ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे कि पाचन भी अच्छा हो सकता है, भोजन अच्छे से पच सकता है, आपके शरीर का हिस्सा बन सकता है, आप हल्का अनुभव करेंगे। सबसे पहला, आप भोजन करने से पहले अगर राइट नोस्ट्रल से सांस लेते हैं तो इससे आपका जो पाचन तंत्र है वो उद्दीप्त हो जाता है, उसकी शक्ति बढ़ने लगती है। कैसे? आपको अपनी बाईं नासिका को बंद कर लेना है, सीधा बैठ जाना है भोजन करने से पहले। जैसे हमने कहा कि पालथी लगा के भोजन करना है, तो उससे 5-6 मिनट पहले आपको बाईं नासिका को बंद कर लेना है और दाईं नासिका से धीमा गहरा सांस अंदर लेना है, धीमा गहरा सांस बाहर छोड़ना है, फिर से धीमा सांस अंदर लेना है, फिर से बाहर छोड़ना है। इस प्रकार से आपको 10 से 15 बार कर लेना है। इतना आप करते हैं तो ये बहुत अच्छा है। इससे पिंगला राइट नोस्ट्रल जो सूर्य नाड़ी होती है वो सक्रिय हो जाती है और उसका अच्छा प्रभाव होता है आपके पाचन पर। दूसरा, आप क्या कर सकते हैं, आपको 2 घूंट पानी पीना है और 32 बार उस पानी का मुंह के अंदर संचालन करना है। पहले आप कुल्ला कर लें ठीक प्रकार से, उसके बाद 2 घूंट पानी पिए और मुंह के अंदर 32 बार संचालन करें, चलाते रहें, चलाते रहें, चलाते रहें और फिर उसको पी जाएं। फिर से आप 2 घूंट पानी किए, फिर से आप ऐसे ही करें, फिर से पी जाएं। ऐसा आपको 3 बार करना है।
इससे क्या होगा कि जो आपके सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं वो एक्टिव होते हैं। जो आपका सलाइवा होता है वो आपके पाचन को अच्छा करता है, भोजन को पचाता है। तो इससे क्या होगा कि आपके जो ग्लैंड्स हैं इनका सिक्रेशन बढ़ता है और ये आपके पाचन के लिए अच्छा होता है। भोजन करने से पहले ऐसा आप कर सकते हैं। फिर आप सात्विक भाव से शुद्ध शाकाहारी भोजन बैठ करके करते हैं और भोजन करने के बाद आपको वज्रासन करना है। अब वज्रासन का सिद्धांत भी वही है जो हमने पहले नियम में समझा कि ब्लड का सर्कुलेशन लोअर बॉडी में कम होता है और पाचन की तरफ बढ़ता है। साथ ही साथ वज्रासन में बैठने से वज्र नाड़ी के ऊपर एक दबाव पड़ता है, जिससे कि आपका पाचन तंत्र अच्छा होता है, क्योंकि ये वज्र नाड़ी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम और आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम से सीधे तौर पर संबंधित होती है। तो भोजन के बाद आप एकमात्र आसन यही कर सकते हैं, वज्रासन। वज्रासन में आपको 5 मिनट 10 मिनट अपनी सुविधा के अनुसार बैठना है। तो ये आपका पांचवा बिंदु हुआ। छठे स्थान पर आप समझे कि आपको अपनी जिह्वा के स्वाद के लिए भोजन नहीं करना है, आपको अपने स्वास्थ्य को देखना है। आप इसको ऐसे समझें कि एक तपस्या है आपके लिए। आप अपने स्वास्थ्य को अच्छा रखना चाहते हैं तो ये तपस्या है कि आपको बस इतनी देर तक आप भोजन कर रहे हैं, कितना समय है, 10 मिनट का, 15 मिनट का समय है। 15 मिनट तक अगर आप ये सोच लें कि मुझे स्वाद नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, मेरे स्वास्थ्य के लिए जो अच्छा है मैं वही करूंगा, तो आप समझें कि आप अपने स्वास्थ्य को पूरी तरह से बदल देंगे। क्योंकि ये जो जितनी बीमारियां आपको दिखती हैं, जितने हॉस्पिटल भरे हुए दिखाई देते हैं, मैं कहता हूं कि इनमें से एक बड़ी संख्या ऐसे लोगों की है जो कि इस जिह्वा के स्वाद के कारण ही वो कष्ट आज भोग रहे हैं। तो अगर आप इस जिह्वा पर नियंत्रण कर लेते हैं तो ये बड़ी साधना आपकी हो गई। हमारे यहाँ तो हमारे योगी अस्वाद साधना करते थे, जो कि इस प्रकार की होती थी कि वो बेस्वाद भोजन करना शुरू कर देते थे, जिससे कि उनके मन पर ऐसे प्रभाव होते थे कि नियंत्रण में आने लगता था। जो मन उन्हें भटका रहा था स्वाद की तरफ, वो अब उनके वश में हो जाता था। अस्वाद साधना इसे कहते थे। तो आप समझे कि जिह्वा के स्वाद के चक्कर में पड़ करके अपने जीवन को नष्ट नहीं करना है आपको, ये भी हमेशा ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से ये जो नियम थे आहार के, ये आप अति महत्वपूर्ण अमूल्य समझे अपने लिए, जो कि आपको बहुत सारे लाभ दे सकते हैं। अब लाभ हम गिनवाने लगे तो फिर बहुत लंबा ये मार्गदर्शन हो जाएगा। तो आप समझे कि लाभ आपको अनेक होंगे, आप युवा बने रहेंगे, ऊर्जावान बने रहेंगे, सक्षम रहेगा शरीर, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, शरीर में बीमारियां नहीं होंगी। तो बस आपका ये जो साधन है शरीर, ये ठीक रहेगा। आप धर्म के मार्ग पर चलेंगे, आप अपने भौतिक सिद्धि के मार्ग पर चलेंगे, हर दिशा में आप निर्बाध रूप से आगे बढ़ सकेंगे। अपेक्षा है कि आज का मार्गदर्शन आपको ठीक प्रकार से समझ में आ गया होगा। आगे आपके प्रश्नों के अनुरूप मार्गदर्शन होता रहेगा। सभी के लिए प्रार्थना, सभी के लिए मंगल कामना। आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।